इस लेक्चर में हम Plant Kingdom के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। बायोलॉजी शब्द ग्रीक भाषा से लिए गए दो शब्दों के मिलने से बना है, बायोस एंड लोगोस। बायोस का अर्थ है लाइफ एंड लोगोस का अर्थ है study. Father of biology Aristotle को कहते हैं तथा बायोलॉजी टर्म लैमार्क के द्वारा दी गई थी। बायोलॉजी को फर्दर दो ब्रांचेज में डिवाइड किया गया है, बॉटनी एंड जूलॉजी। बॉटनी शब्द ग्रीक भाषा के तीन शब्दों से लिया गया है, बोटेन, बोस्कीन एंड बाउस। बोटेन का मतलब है हर्ब, बोस्कीन का मतलब है टू ग्रेज एंड बाउस का मतलब है cattle. Father of botany Theophrastus को कहा जाता है। जूलॉजी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों के मिलने से बना है, जून एंड लोगोस। जून का मतलब है एनिमल एंड लोगोस का मतलब है study. Father of zoology Aristotle को कहा जाता है। एक बात हमेशा याद रखना, अधिकांश बायोलॉजिकल वर्ड्स लैटिन भाषा से लिए गए हैं तथा दूसरे नंबर पर ग्रीक भाषा से लिए गए हैं। उपयोग के आधार पर बॉटनी को फर्दर आगे दो ब्रांचेज में डिवाइड किया गया है, pure botany and applied botany. जब प्लांट्स की स्टडी उनकी नेचुरल फॉर्म में की जाती है तो इसे प्योर बॉटनी कहते हैं। जब प्लांट्स की स्टडी ह्यूमन बीइंग्स के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के लिए की जाती है तो इसे अप्लाइड बॉटनी कहते हैं। अप्लाइड बॉटनी को फर्दर आगे कई ब्रांचेस के अंदर डिवाइड किया गया है, जैसे agronomy, study of crops, horticulture, study of fruits, olericulture, study of vegetables, arboriculture, study of ornamental plants, silviculture, study of wild tree products, pharmacognosy, study of medicinal plants and pharmacology, study of effect of drugs on living beings. अब नॉन लिविंग और डेड में क्या डिफरेंस होता है? नॉन लिविंग की बात करें तो ऐसी वस्तुएं जिनके पास किसी भी प्रकार की सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं होती है नॉन लिविंग कहलाती हैं, जैसे प्लास्टिक, कांच, लोहा, दीवार आदि। जबकि डेड की बात करें तो ऐसी वस्तुएं जिनके पास सेलुलर स्ट्रक्चर होती है और वे शुरू में तो लिविंग होती हैं परंतु बाद में किसी कारणवश मृत हो जाती हैं, डेड कहलाती हैं। फॉर एग्जाम्पल वुड फर्नीचर जैसे मेज़ आदि।
प्लांट्स एंड एनिमल्स की डेफिनेशंस में प्लांट्स की डेफिनेशन की बात करें तो प्लांट्स ऑटोट्रॉफिक होते हैं, परंतु हेटरोट्रॉफिक होने पर वे फ़ूड मटेरियल को एब्जॉर्ब करते हैं, न कि निगलते हैं। उदाहरण के लिए जैसे जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं। Fungi की बात करें तो ये नॉन ग्रीन है, इसलिए यह हेटरोट्रॉफिक है। तो जितने भी Fungi हैं वो फ़ूड मटेरियल को एब्जॉर्ब करते हैं, न कि निगलते हैं। एनिमल्स की डेफिनेशन की बात करें तो एनिमल्स हेटरोट्रॉफिक होते हैं, परंतु ऑटोट्रॉफिक होने पर वे फ़ूड मटेरियल को निगलते हैं। इस प्रकार सभी एनिमल्स फ़ूड मटेरियल को निगलते हैं। उदाहरण के लिए जितने भी एनिमल्स हैं वो फ़ूड के लिए प्लांट्स पर डिपेंडेंट रहते हैं, अर्थात एनिमल्स हेटरोट्रॉफिक होते हैं। परंतु यूग्लीना एक ऐसा एनिमल है जो ऑटोट्रॉफिक होता है। यूग्लीना दिन के समय फोटोसिंथेसिस के द्वारा फ़ूड सिंथेसिस करता है तथा रात्रि के समय एनिमल की तरह फ़ूड मटेरियल को एनगल्फ करता है। इस प्रकार यूग्लीना प्लांट और एनिमल दोनों की तरह व्यवहार करता है, इसलिए यूग्लीना को प्लांट्स एंड एनिमल्स के बीच की कनेक्टिंग लिंक माना जाता है। अब यदि हम प्लांट्स और एनिमल्स के बीच डिफरेंस देखें तो प्लांट्स ऑटोट्रॉफिक होते हैं, परंतु एक्सेप्शन के रूप में Fungi हेटरोट्रॉफिक हैं, जबकि एनिमल्स हेटरोट्रॉफिक होते हैं, जबकि अपवाद के रूप में यूग्लीना ऑटोट्रॉफिक। जो हेटरोट्रॉफिक प्लांट्स हैं वो फ़ूड मटेरियल को एब्जॉर्ब करते हैं, जबकि एनिमल्स फ़ूड मटेरियल को एनगल्फ करते हैं। प्लांट्स में रिजर्व फ़ूड मटेरियल स्टार्च होता है, परंतु अपवाद के रूप में Fungi में ग्लाइकोजन पाया जाता है, जबकि एनिमल्स में रिजर्व फ़ूड मटेरियल ग्लाइकोजन होता है, परंतु अपवाद के रूप में यूग्लीना में स्टार्च पाया जाता है। सेल वॉल पाए जाने के कारण प्लांट्स की स्किन हार्ड होती है, जबकि सेल वॉल एब्सेंट होने के कारण एनिमल्स की स्किन सॉफ्ट होती है। प्लांट्स सॉइल से मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन वाटर सॉल्युबल फॉर्म में करते हैं, जबकि एनिमल्स की बात करें तो मिनरल्स एनगल्फ्ड फ़ूड मटेरियल में ही उपस्थित होते हैं। अर्थ प्लेनेट पर उपस्थित ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स के क्लासिफिकेशन की बात करें तो आर एच व्हिटेकर ने सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को पाँच किंगडम में डिवाइड किया है। सबसे पहला किंगडम है मोनेरा। जितने भी प्रोकैरियोट्स हैं उन सभी को मोनेरा के अंदर रखा गया है। तो तीन ग्रुप्स हैं प्रोकैरियोट्स के, bacteria, blue green algae and mycoplasma. दूसरा किंगडम है प्रोटिस्टा। जितने भी यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स हैं उन सभी को प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर रखा गया है। उदाहरण के लिए जितने भी प्रोटोजोन्स हैं, क्लेमाइडोमोनास आदि।
तीसरा किंगडम है Fungi. जितने भी मल्टी सेलुलर हेटरोट्रॉफिक प्लांट्स हैं वो इस किंगडम के अंदर रखे गए हैं। For example mushrooms, rust fungi, smut fungi etcetera. चौथा किंगडम है प्लांटी। जितने भी मल्टी सेलुलर ऑटोट्रॉफिक प्लांट्स हैं उन्हें इस किंगडम के अंदर रखा गया है। For example algae, bryophytes, pteridophytes, gymnosperms and angiosperms. पांचवा किंगडम है एनिमेलिया। जितने भी मल्टी सेलुलर हेटरोट्रॉफिक एनिमल्स हैं उन्हें इस किंगडम के अंदर रखा गया है। For example non Chordata and Chordata. अब Plant Kingdom को फर्दर आगे दो ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, क्रिप्टोगेमिया एंड फेनेरोगेमिया। क्रिप्टोगेमिया की बात करें तो यह शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों के मिलने से बना है, क्रिप्टोस एंड गैमोस। क्रिप्टोस का मतलब है हिडन या छुपा हुआ और गैमोस का मतलब है फर्टिलाइजेशन या निषेचन। यानी ऐसे प्लांट्स जिनमें निषेचन या फर्टिलाइजेशन छुपा हुआ रहता है क्रिप्टोगेम्स कहलाते हैं। इन्हें नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स भी कहते हैं क्योंकि इनमें फ्लावर्स का फॉर्मेशन कभी नहीं होता है। इसके अलावा इन्हें लोअर प्लांट्स भी कहते हैं। तीन ग्रुप्स हैं इनके, सबसे पहला थैलोफाइटा, दूसरा ब्रायोफाइटा और तीसरा है टेरिडोफाइटा। फेनेरोगेमिया शब्द ग्रीक भाषा से लिए गए दो शब्दों के मिलने से बना है, फेनेरोस एंड गैमोस। फेनेरोस का मतलब है विजिबल या दिखाई देने वाला एंड गैमोस का मतलब है फर्टिलाइजेशन या निषेचन। तो ऐसे प्लांट्स जिनमें फर्टिलाइजेशन या निषेचन विजिबल होता है फेनेरोगेम्स कहलाते हैं। इन्हें फ्लावरिंग प्लांट्स भी कहते हैं क्योंकि इनमें फ्लावर्स का फॉर्मेशन होता है। इसके अलावा इन्हें हायर प्लांट्स भी कहते हैं। इसके अंदर दो प्लांट ग्रुप्स को रखा गया है, जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स। एक टिपिकल प्लांट के लाइफ साइकिल की बात करें तो इसके लाइफ साइकिल में दो जनरेशन्स होती हैं, गैमेटोफाइट एंड स्पोरोफाइट। गैमेटोफाइट हमेशा हैप्लॉइड होती है और स्पोरोफाइट हमेशा डिप्लॉइड होती है। गैमेटोफाइट जनरेशन गैमेट्स का प्रोडक्शन करती है तथा स्पोरोफाइट जनरेशन स्पोर्स का प्रोडक्शन करती है। जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है, हैप्लॉइड गैमेटोफाइट पर male and female sex organs develop होते हैं जो कि हैप्लॉइड होते हैं। Haploid male sex organ mitosis के द्वारा हैप्लॉइड मेल गैमेट बनाता है तथा haploid female sex organ mitosis के द्वारा हैप्लॉइड फीमेल गैमेट बनाता है। दोनों haploid male and female gamete के फर्टिलाइजेशन से डिप्लॉइड जाइगोट बनता है। यह डिप्लॉइड जाइगोट फर्दर डेवलप होकर डिप्लॉइड स्पोरोफाइट बना देता है।
अब इस डिप्लॉइड स्पोरोफाइट पर डिप्लॉइड स्पोरेंजिया डेवलप होती हैं। प्रत्येक डिप्लॉइड स्पोरेंजियम के अंदर डिप्लॉइड स्पोर मदर सेल्स उपस्थित होती हैं, जिनमें मियोसिस होने से हैप्लॉइड मियोस्पोर्स बनते हैं। प्रत्येक हैप्लॉइड मियोस्पोर के जर्मिनेशन से हैप्लॉइड गैमेटोफाइट जनरेशन बन जाती है। इस प्रकार एक टिपिकल प्लांट का लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाता है। प्लांट्स के लाइफ साइकिल में हम मेनली तीन पॉइंट्स की स्टडी करते हैं, main plant body, types of life cycle and alternation of generation. Main plant body की बात करें तो ऐसी जनरेशन जो लाइफ साइकिल के अधिकांश समय तक रहती है और जिसे हम बाहर से देख सकते हैं, मेन प्लांट बॉडी कहलाती है। थैलोफाइट्स व ब्रायोफाइट्स, इन दोनों ग्रुप्स में गैमेटोफाइट मेन प्लांट बॉडी के रूप में होती है, जबकि टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स व एंजियोस्पर्म्स, इन तीनों ग्रुप्स में स्पोरोफाइट मेन प्लांट बॉडी के रूप में पाई जाती है। थैलोफाइटा की बात करें तो अधिकांश थैलोफाइट्स में स्पोरोफाइट जनरेशन एब्सेंट होती है। ब्रायोफाइटा की बात करें तो सभी ब्रायोफाइट्स में दोनों स्पोरोफाइट व गैमेटोफाइट जनरेशन्स पाई जाती हैं। इनमें स्पोरोफाइट कंप्लीटली या पार्शियली रूप से गैमेटोफाइट पर डिपेंडेंट होता है। टेरिडोफाइटा की बात करें तो टेरिडोफाइट्स में भी दोनों स्पोरोफाइट व गैमेटोफाइट जनरेशन्स पाई जाती हैं। इनमें स्पोरोफाइट व गैमेटोफाइट दोनों एक दूसरे से पूर्णतया इंडिपेंडेंट होती हैं। जिम्नोस्पर्म्स की बात करें तो इनमें दोनों गैमेटोफाइट व स्पोरोफाइट जनरेशन्स पाई जाती हैं। गैमेटोफाइट जनरेशन बहुत ज़्यादा रिड्यूस्ड फॉर्म में होती है, जो कम्प्लीटली स्पोरोफाइट के ऊपर डिपेंडेंट रहती है। एंजियोस्पर्म्स की बात करें तो इनमें गैमेटोफाइट जनरेशन का पूर्णतया अभाव होता है, केवल स्पोरोफाइट जनरेशन इन प्लांट्स में डोमिनेंट होती है। टाइप्स ऑफ लाइफ साइकिल की बात करें तो संपूर्ण Plant Kingdom में तीन प्रकार के लाइफ साइकिल पाए जाते हैं, हैप्लोबायोटिक, डिप्लोबायोटिक एंड ट्रिप्लोबायोटिक। जब लाइफ साइकिल में केवल एक फ्री लिविंग जनरेशन पाई जाती है तो इसे हैप्लोबायोटिक लाइफ साइकिल कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है, हैप्लोन्टिक एंड डिप्लोन्टिक। यदि free living plant body haploid हो तो इसे हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल कहते हैं, जैसे कि अधिकांश थैलोफाइट्स में होता है। यदि free living plant body diploid हो तो इसे डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल कहते हैं, जैसे ऊमाइसिटीज व मिक्सोमाइसिटीज क्लास के मेंबर्स।
दूसरा डिप्लोबायोटिक की बात करें तो जब लाइफ साइकिल में दो फ्री लिविंग जनरेशन्स पाई जाती हैं तो इसे डिप्लोबायोटिक लाइफ साइकिल कहते हैं। अब इन दोनों जनरेशन्स में से कौन सी जनरेशन मेन प्लांट बॉडी होती है, इस आधार पर इस लाइफ साइकिल को दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, हैप्लोडिप्लॉन्टिक एंड डिप्लोहैप्लॉन्टिक। जब मेन प्लांट बॉडी हैप्लॉइड होती है और दूसरी प्लांट बॉडी डिप्लॉइड होती है तो इसे हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल कहते हैं। इस प्रकार का लाइफ साइकिल ब्रायोफाइटा में देखने को मिलता है। जब मेन प्लांट बॉडी डिप्लॉइड होती है और दूसरी प्लांट बॉडी हैप्लॉइड होती है तो इसे डिप्लोहैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल कहते हैं। इस प्रकार का लाइफ साइकिल टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म्स व एंजियोस्पर्म्स में देखने को मिलता है। यदि हम ट्रिप्लोबायोटिक लाइफ साइकिल की बात करें तो जब लाइफ साइकिल में तीन फ्री लिविंग जनरेशन्स पाई जाती हैं तो इसे ट्रिप्लोबायोटिक लाइफ साइकिल कहते हैं। अब इन तीनों जनरेशन्स में से कौन सी जनरेशन मेन प्लांट बॉडी होती है, इस आधार पर यह लाइफ साइकिल दो प्रकार का होता है, हैप्लो हैप्लो हैप्लॉन्टिक एंड हैप्लो डिप्लोडिप्लॉन्टिक। जब मेन प्लांट बॉडी हैप्लॉइड होती है और दूसरी दो प्लांट बॉडीज भी हैप्लॉइड होती हैं तो इसे haplo haplo haplontic life cycle कहते हैं। इस प्रकार का लाइफ साइकिल एक रेड एल्गा बेट्रैकोस्पर्मम में देखने को मिलता है। जब मेन प्लांट बॉडी हैप्लॉइड हो और दूसरी दो प्लांट बॉडीज डिप्लॉइड होती हैं तो इस प्रकार के लाइफ साइकिल को हैप्लो डिप्लो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल कहते हैं। इस प्रकार का life cycle brown alga Polysiphonia में देखने को मिलता है। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन की बात केवल तभी की जाती है जब प्लांट में कम से कम दो जनरेशन्स विद्यमान हों। एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के आधार पर यह दो प्रकार की होती है, आइसोमॉर्फिक एंड हेटेरोमॉर्फिक। आइसोमॉर्फिक शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों के मिलने से बना है, आइसोन एंड मॉर्फी। आइसोन का मतलब है इक्वल, मॉर्फी का मतलब है फॉर्म। जब दोनों जनरेशन्स बाहर से देखने पर एक समान दिखाई देती हैं तो इसे आइसोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहते हैं। इस प्रकार की अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन फियोफाइसी की सब क्लास आइसोजेनरेटी में पाई जाती है। हेटेरोमॉर्फिक शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों के मिलने से बना है, हेटेरोस एंड मॉर्फी। हेटेरोस का मतलब है डिफरेंट, मॉर्फी का मतलब है फॉर्म। जब दोनों जनरेशन्स बाहर से देखने पर डिफरेंट दिखाई देती हों तो इसे हेटेरोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहते हैं। Heteromorphic alternation of generation Bryophyta व टेरिडोफाइटा के मेंबर्स में देखने को मिलता है।
प्लांट्स में सेक्स ऑर्गन्स की बात करें तो इन्हें गैमेटेंजिया भी कहते हैं। संपूर्ण Plant Kingdom में दो प्रकार के सेक्स ऑर्गन्स पाए जाते हैं, male sex organ and female sex organ. Male sex organ या मेल गैमेटेंजियम की बात करें तो इसे हमेशा एंथेरिडियम कहते हैं। इसके अंदर बनने वाले मेल गैमेट्स को हमेशा एंथेरोजोइड्स कहा जाता है। थैलोफाइटा में पाई जाने वाली antheridium unicellular and non jacketed होती है, जबकि ब्रायोफाइटा व टेरिडोफाइटा में पाई जाने वाली एंथेरिडियम मल्टीसेलुलर व जैकेटेड होती है, जैसा कि डायग्राम्स में प्रदर्शित किया गया है। फीमेल सेक्स ऑर्गन या फीमेल गैमेटेंजियम दो प्रकार की होती है, ऊगोनियम एंड आर्चिगोनियम। ऊगोनियम की बात करें तो यह यूनिसेलुलर एंड नॉन जैकेटेड प्रकार का होता है, परंतु मल्टीसेलुलर होने पर इसकी सभी सेल्स फर्टाइल होती हैं, जैसा कि डायग्राम्स में प्रदर्शित किया गया है। ऊगोनियम थैलोफाइटा के मेंबर्स में पाया जाता है। आर्चिगोनियम मल्टीसेलुलर एंड जैकेटेड प्रकार का होता है और इसमें केवल एक सेल फर्टाइल होती है, जिसे एग सेल कहते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। आर्चिगोनियम ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा व जिम्नोस्पर्म्स के मेंबर्स में पाई जाती है। जब हम लोअर प्लांट्स से हायर प्लांट्स की ओर जाते हैं तो सेक्स ऑर्गन्स में सरलता आती जाती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सेक्स ऑर्गन्स का रिट्रोग्रेसिव एवोल्यूशन हुआ है। एंजियोस्पर्म्स में पाए जाने वाले stamens and carpels sex organs नहीं हैं, बल्कि हम इन्हें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स कह सकते हैं। फर्टिलाइजेशन की बात करें तो संपूर्ण Plant Kingdom में दो प्रकार का फर्टिलाइजेशन पाया जाता है, जूडियोगैमी एंड साइफोनोगैमी। जूडियोगैमी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों के मिलने से बना है, जून एंड गैमोस। जून का मतलब है एनिमल एंड गैमोस का मतलब है फर्टिलाइजेशन। इसमें motile male gamete aquatic medium में मूवमेंट करता हुआ नॉन मोटाइल एग सेल तक पहुंचता है और उसे फर्टिलाइज करता है। इस प्रकार का फर्टिलाइजेशन तीन ग्रुप्स में देखने को मिलता है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। साइफोनोगैमी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों के मिलने से बना है, साइफन एंड गैमोस। साइफन का मतलब है ट्यूब एंड गैमोस का मतलब है फर्टिलाइजेशन। इसमें non motile male gamete pollen tube की सहायता से एग सेल तक पहुंचता है और उसे फर्टिलाइज करता है। इस प्रकार का फर्टिलाइजेशन दो प्लांट ग्रुप्स में पाया जाता है, जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स।